लास्ट आईपीओ सिरामा आईपीओ बिल्कुल बिन बुलाया मेहमान जैसे आया था। इतना जल्दी आया, हमें टाइम ही नहीं मिला रिव्यू वीडियो बनाने की। लेकिन 24 अगस्त और एक नया आईपीओ आने वाला है। इस आईपीओ की नाम है DreamFolks ipo. इस आईपीओ के बारे में हम डिटेल एनालिसिस करेंगे। इस आईपीओ के ऊपर हम डिटेल एनालिसिस करेंगे आज की वीडियो के अंदर। आईपीओ अप्लाई करना चाहिए या फिर इग्नोर करना होगा ज्यादा बेहतर, आज हम सब कुछ बिल्कुल डिटेल में स्टार्टिंग से डिस्कस करेंगे। जो भी है, मैं हूं गौरव नंदी, इस वीडियो के अंदर आपको मिलेगा डिटेल ट्रस्टेबल आईपीओ एनालिसिस।
<clears throat> जो भी है, इसी तरह से क्वालिटी इन्वेस्टमेंट कंटेंट पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटा या फिर घंटी जो भी मिलेगा उसे बजाना जोर से।
तो अभी हम सबसे पहले आईपीओ डिटेल्स और जीएमपी डेटा की मदद से technical analysis करके समझने की कोशिश करेंगे इस आईपीओ से कितना Listing गेन मिल सकता है और क्या Listing गेन के लिए इस आईपीओ को अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं।
आप देख सकते हैं आईपीओ शुरू होने वाला है 24 अगस्त से और आईपीओ अप्लाई करने की अंतिम दिन है 26 अगस्त। इस आईपीओ की प्राइस बैंड रखा गया है 308 से लेकर 326 रुपीस के बीच में। इस आईपीओ की मदद से कंपनी टोटल 562 करोड़ एंड 10 लाख रुपीस मार्केट से उठाना चाहते हैं, जो कि है कॉम्प्लीटली ऑफर फॉर सेल। इस आईपीओ की फेस वैल्यू रखा गया है 2 रुपीस। इसके अलावा आईपीओ की एक लॉट अप्लाई करने के लिए चाहिए 14,996 रुपीस। इन सब के अलावा आईपीओ की allotment date, refund date, listing date है आपकी स्क्रीन पे। आप चाहे तो इस पेज की एक स्क्रीनशॉट लेकर भी रख सकते हैं।
तो आईपीओ डिटेल्स डिस्कस करने के बाद हमने समझा एक ऑफर फॉर सेल आईपीओ है, यानी कि कंपनी की एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर खुद की शेयर बेच के मार्केट से पैसा उठाने वाले और पैसा खुद ही लेने वाला है, यानी कि आईपीओ की पैसा कंपनी की बिजनेस के अंदर, कंपनी की बिजनेस के अंदर ग्रोथ के लिए यूज नहीं किया जाएगा।
लेटेस्ट डेटा के हिसाब से DreamFolks ipo की जीएमपी चल रहा है 75 रुपीस और इस जीएमपी डेटा की मदद से कैलकुलेशन करने से हमें मिलता है फिलहाल की डेटा के हिसाब से हमें अप्रॉक्स 23% Listing गेन मिल सकता है। तो इस डेटा के हिसाब से हम कह सकते हैं आईपीओ को लेकर बहुत ज्यादा डिमांड है ग्रे मार्केट पे। तो अगर मार्केट सही रहता है तो इस आईपीओ से काफी अच्छा Listing गेन मिलने की उम्मीद भी है, यानी कि Listing गेन के लिए हम इस आईपीओ को अप्लाई कर सकते हैं। अभी देखिए, किसी भी आईपीओ की तीसरे दिन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसीलिए उस दिन की फाइनल अपडेट यानी कि सब्सक्रिप्शन स्टेटस, जीएमपी डेटा और जीएमपी की मदद से अप्रोक्स कितना Listing गेन मिल सकता है, सारे इंफॉर्मेशन हम शेयर करेंगे Qdigita टेलीग्राम चैनल पे।
अगर आपने अभी तक Qdigita टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से कीजिए, लिंक हमने शेयर किया है नीचे डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट पे।
तो अब तक हमने Listing gain के हिसाब से इस आईपीओ को अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं, उसके बारे में डिस्कस किया। अब या ये Fundamental analysis करके समझने की कोशिश करते क्या इस कंपनी के अंदर हमें long term investment करना चाहिए या फिर नहीं। एक एक करके हम सब कुछ जानेंगे। सबसे पहले आइए समझते कंपनी काम क्या करता है, कंपनी की बिजनेस कैसा है, कंपनी की business model कैसा है। DreamFolks service है भारत की largest airport service facility provider. अगर आपने airport में गए हैं तो आपने जरूर से नोटिस किया होगा airport के अंदर बहुत सारे छोटे बड़े स्टोर या फिर कंपनी है जो कि अलग-अलग तरह की प्रोडक्ट या फिर सर्विस बेचता है। जैसे कि फूड एंड बेवरेज बेचता है कोई कंपनी, या फिर कोई कंपनी रूम सर्विस देता है, या फिर बेसिक नीडेड सर्विस प्रोवाइड करता है। और इन सारे कंपनीज के अंदर, इन सेगमेंट के अंदर DreamFolks से one of the largest player Bharat के अंदर।
इनकी सर्विस लिस्ट की बात किया जाए तो DreamFolks lounge access, meet and assist, food and beverage service, spa service, room access service, airport transfer service, इसके अलावा बैगेज ट्रांसफर सर्विस जैसी टोटल सात तरह की सर्विस भारत के साथ ही साथ और भी 120 फॉरेन कंट्रीज की airport के अंदर प्रोवाइड करता है।
अगर आपको लाउंज एक्सेस के बारे में नहीं पता है, लाउंज एक्सेस एक खास तरह की लॉयल्टी प्रोग्राम। अगर आपके पास प्रीमियम डेबिट या फिर क्रेडिट कार्ड है तो उस कार्ड की मदद से आप लाउंज एक्सेस में एंट्री ले सकते हो, फ्री में एंट्री ले सकते हो। और लाउंज एक्सेस पे आप जाके बिल्कुल फ्री में अनलिमिटेड फूड खा सकते हो, पी सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके पास HDFC Bank की प्रीमियम क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड है तो उस कार्ड की मदद से आप DreamFolks की लाउंज एक्सेस के अंदर फ्री में एंट्री लेकर कोई भी खाना कुछ भी खा सकते हो, कुछ भी पी सकते हो, बिल्कुल फ्री में अनलिमिटेड क्वांटिटी में। और फ्री में लाउंज एक्सेस देने के लिए अलग-अलग बैंक या फिर कार्ड जैसे कि Visa, Mastercard या फिर RuPay DreamFolks को पैसा देता है।
अभी DreamFolks के साथ HDFC Bank के साथ ही साथ Axis Bank, ICICI Bank, Kotak Mahindra Bank के भी पार्टनरशिप है। और इसके अलावा इंटरनेशनल लेवल पे Diners Club International, Mastercard, Bharat की RuPay, Visa जैसी कंपनी के साथ ही साथ और भी बहुत सारे कॉर्पोरेट क्लाइंट भी है इनके पास। इसके अलावा DreamFolks के साथ 57 रेस्टोरेंट और फूड एंड बेवरेज आउटलेट की ट्रायप है भारत की 18 airport में। और एक चीज, DreamFolks भारत की 47 सिटीज एंड फॉरेन की 147 सिटीज के अंदर pickup and drop facility भी प्रोवाइड करता है।
तो कुल मिला के इस कंपनी के पास भारत में टोटल 244 टच पॉइंट है और फॉरेन कंट्रीज के अंदर टोटल 1172 टच पॉइंट अवेलेबल है। यानी कि हम कह सकते हैं कंपनी की बिजनेस काफी फैला हुआ है। अभी आइए देखते हैं कंपनी खुद की बिजनेस से पैसा कितना कमाता है, कंपनी की फाइनेंशियल कैसा है।
अभी आपके सामने है DreamFolks कंपनी की फाइनेंशियल डेटा। सबसे पहले यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर 2020 की रिजल्ट, यानी कि इससे हमें आइडिया मिलता है फर्स्ट अप्रैल 2019 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 तक कंपनी ने कितना रेवेन्यू और प्रॉफिट बनाया है। सो we can say यह प्री कोविड लेवल की डेटा, जहां पे 2019 की परफॉर्मेंस शामिल है। सिमिलरली 2020 और 2021 की रिजल्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं। 2019 के दौरान कंपनी बहुत ही अच्छा प्रॉफिट में था, लेकिन उसके अगले साल कोविड की वजह से कंपनी बहुत ही ज्यादा लॉस बुक किया। फाइनेंशियल परफॉर्मेंस बहुत ही खराब था इस टाइम पे। क्यों खराब था? क्योंकि भारत के साथ साथ ज्यादातर देश के अंदर इंटरनेशनल फ्लाइट ऑपरेशन को बंद कर दिया गया था। इवन बहुत दिनों तक डोमेस्टिक फ्लाइट सर्विस भी बंद था। अगर फ्लाइट ही नहीं चलेगा then DreamFolks जैसी कंपनी धंधा कैसे बनाएगा। उसके बाद अगले साल 2021 कंपनी की एसेट इंक्रीज हुआ, लेकिन रेवेन्यू और प्रॉफिट के अंदर उतना अच्छा ग्रोथ नहीं देखने को मिला। लेकिन फिर भी इस साल कंपनी लॉस रिकवर करके बहुत ही कम प्रॉफिट बनाया है।
तो क्लियरली हम कह सकते हैं कोविड जैसी पैंडेमिक की परिस्थिति में कंपनी की हाल हुआ था बहुत ही ज्यादा बेहाल। साथ ही साथ कंपनी की बिजनेस ग्लोबली इतना ज्यादा डाइवर्सिफाइड होने के बाद भी इसकी प्रॉफिट या फिर रेवेन्यू उतना भी खास नहीं है। फिलहाल शेयर मार्केट पे इस तरह की कोई भी कंपनी लिस्टेड नहीं है, यानी कि लिस्टिंग होने के बाद, लिस्टेड होने के बाद इस कंपनी को हम एक लिस्टेड मोनोपोली बिजनेस कह सकते हैं। लेकिन अनलिस्टेड फील्ड में, अनलिस्टेड दुनिया में इस कंपनी की बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटर, बहुत सारे कॉम्पिटिटर अवेलेबल है। एयरपोर्ट के अंदर ऐसी बहुत सारे छोटे बड़े कंपनी है जो कि सेम फील्ड में काम करता है। तो अनलिस्टेड की अनलिस्टेड दुनिया में इस कंपनी की बहुत सारा, बहुत ज़्यादा कंपटीशन है। इसके अलावा अगर भारत या फिर फॉरेन कंट्रीज की एयरपोर्ट या फिर एयरलाइंस के अंदर कोई डिफिकल्टीज या फिर कोई बड़ा डिसीजन चेंजेस होता है, गवर्नमेंट की पॉलिसी चेंजेस होता है, उस टाइम पे इस कंपनी को काफी ज्यादा डिफिकल्टी फेस करना पड़ सकता है। सब कुछ देखने के बाद पर्सनली मुझे लगता है इस आईपीओ के अंदर हमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, इसलिए पर्सनली मैं लॉन्ग टाइम के लिए इस आईपीओ को अप्लाई नहीं करना चाहता हूँ। लेकिन दूसरी साइड पे कोविड के बाद से धीरे-धीरे एयरलाइन बिजनेस नॉर्मल हो रहा है, तो आने वाला एक दो तीन साल इस कंपनी से हमें अच्छा फाइनेंशियल रिजल्ट मिलेगा, ऐसा ही मुझे लगता है। तो जब अच्छा फाइनेंशियल रिजल्ट आएगा तब इस कंपनी की शेयर प्राइस के अंदर भी एक अपसाइड मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। तो इसीलिए अगर आप इस कंपनी के अंदर, इस आईपीओ के अंदर बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है, देन आईपीओ लिस्टेड हो जाने के बाद इस कंपनी के ऊपर आप नजर बना के रखिए।
आज की वीडियो से अगर आपको थोड़ा भी नॉलेज, वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन मिला है तो इस वीडियो को जरूर से लाइक करें और वीडियो पसंद आने पे इसे डिसलाइक करें। साथ ही साथ याद रखना, आज हमने वीडियो के अंदर जो कुछ भी डिस्कस किया है सब कुछ है बिल्कुल स्टडी पर्पस के लिए, ये कोई भी डायरेक्ट बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। किसी भी जगह पे निवेश करने से पहले हमेशा खुद से स्टडी कीजिए। अगर आपकी कोई भी फाइनेंशियल एडवाइजर है देन उनसे भी आप सलाह ले सकते हैं। और इसी तरह से अगली आईपीओ की क्वालिटी एनालिसिस पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑन करना ना भूले। जो भी है थैंक यू दिल से, हम मिलेंगे फिर से। कीप गोइंग, कीप ग्रोइंग।